हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस चैनल पर। आज बनाएंगे हम गेहूं के आटे से बिल्कुल नया नाश्ता। फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बनने वाला है और एक टाइम में बहुत सारा नाश्ता बना सकते हैं। एक कटोरी से आज हम बहुत सारा नाश्ता बनाएंगे जिसमें आपका पूरा परिवार खा सकता है। तो चलिए बनाएंगे नाश्ते को। तो उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे इस चैनल पर, इस वीडियो पर पहली बार आए हैं तो आपका हार्दिक स्वागत है। तो लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो यहाँ ले लेंगे एक कटोरी गेहूं का आटा और डाल देंगे इसमें अजवाइन और फिर डालेंगे इसमें थोड़ा सा नमक और अब इनको मिला लेंगे। और मिलाने में थोड़ा सा अगर आपको लगे कि थोड़ा तीखा भी हो जाए तो इसमें चिली फ्लेक्स डाल दीजिए या फिर लाल मिर्च को कूट के डाल दीजिए और फिर मिला लेंगे। अब डालेंगे इसमें पानी। पानी हम थोड़ा थोड़ा कर कर इसमें डालेंगे और इसका एक आटा लगा लेंगे। आटा हमें नॉर्मल चाहिए, ना ही टाइट ना ही ढीला। तो आटा तैयार करने के बाद फ्रेंड्स इसको हम थोड़ी देर के लिए ढककर साइड में रख देंगे जब तक हम इसमें अंदर भरने के लिए हम इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। तो देखिए आटा रेडी हो चुका है। आटा मेरा टाइट है, बिल्कुल भी ढीला नहीं है। तो हम रख देते हैं इसे ढककर साइड में। अब आ जाते हैं हम गैस की तरफ। गैस में पैन चढ़ाएंगे, चढ़ाई में थोड़ा सा तेल गिरेंगे एक चम्मच और जीरा डाल देंगे। जीरा जब तक तड़के तड़केगा इसमें थोड़ी सी हींग डाल देंगे। हींग से फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और बदलता मौसम भी है फ्रेंड्स, तो ज़रूर हींग का इस्तेमाल कीजिएगा। और फिर डालेंगे इसमें हरी मिर्च बारीक कटी हुई और फिर डालेंगे इसमें हम मटर। तो मैंने यहाँ मटर लिए हैं लगभग दो चम्मच। तो अगर आपके पास मटर नहीं है तो आप यहाँ जो मूंगफली होती है उसके दाने भी डाल सकते हैं। और फिर थोड़ा सा इन्हें चला लेंगे ताकि मटर थोड़े से नम हो जाए। और फिर इसमें लहसुन और अदरक दोनों को मैंने यहाँ कद्दूकस करके डाला है। आप इसका पेस्ट भी डाल सकते हैं और बस इनको थोड़ा सा चला लेंगे ताकि जो कच्चा फ्लेवर होता है लहसुन का वो दूर हो जाए। और अब डालेंगे इसमें मसाले, जैसे हम यहाँ पर थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे और धनिया पाउडर डाल देंगे। तो अगर आप यहाँ पर थोड़ा सा अमचूर पाउडर या फिर गरम मसाला वगैरह डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। और मैंने यहाँ पर कस्तूरी मेथी भी डाली। कस्तूरी मेथी का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और इनको थोड़ा सा भून लेंगे ताकि मसाले हमारे भून जाए। और थोड़ा सा भुनने के बाद फिर इसमें डालेंगे हम आलू। आलू मैंने यहाँ उबले हुए लिए हैं फ्रेंड्स, दो आलू लिए हैं, जिसमें से एक को मैंने कद्दूकस करके डाल दिया है और एक को ना आप थोड़ा हाथों से मैश कर कर थोड़े से मोटे मोटे पीस आते हैं ना, ऐसे करके डालेंगे, क्योंकि इससे ना स्वाद बहुत अच्छा आता है। और समोसे में देखना अधिकतर थोड़े मोटे मोटे से पीस रहते हैं ना, तो बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो ऐसे करके डाल देंगे और फिर इसको अब क्या करेंगे, हम मिला लेंगे।
इसे अच्छे से मिलाएंगे ताकि मसालों का फ्लेवर आलू में अच्छे से चला जाए और आलू को भी थोड़ा सा हम भून लेंगे, मतलब चला चला कर थोड़ा सा मसाले को अच्छे से इसमें ऐड हो जाएगा। तो यहाँ हमारा हो जाएगा मसाला रेडी आलू का और इसको अब हम नीचे उतार लेंगे, ठंडा करने के लिए रख देंगे। जब तक हमारा मसाला ठंडा होता रहेगा तब तक हम आ जाते हैं दूसरी तरफ। एक कटोरी ले लेंगे फ्रेंड्स और कटोरी में ना थोड़ा सा बस गेहूं का आटा डालेंगे, लगभग आधा चम्मच, और डाल देंगे इसमें पानी और एक घोल तैयार कर लेंगे और इसको भी रख देते हैं हम साइड में, किसकी इसकी ज़रूरत हमें बाद में पड़ने वाली है। अब आ जाते हैं वापस हम आटे की तरफ। तो अब आटे को एक बार थोड़ा सा और हाथों से चला लेंगे और फिर आटे की ना आप वही छोटी छोटी सी लोइयां बनाकर इसकी पूड़ी जैसे बेल सकते हैं या फिर आप बड़ी सी रोटी बनाकर उसके छोटे छोटी सी पूड़ी जैसे निकाल सकते हैं। तो आप जैसा करना चाहते हैं वैसा कर सकते हैं। तो देखिए मैंने फ़िलहाल ये छोटी छोटी सी लोइयां ली हैं और इसको बेल कर हम पूड़ी की तरह निकाल लेंगे। तो अब आता है मेन, जिससे मैं आपको बता रही थी कि उस चीज़ का अक्सर हम फेस्टिवल में ही इस्तेमाल करते हैं फ्रेंड्स, या फिर होली या फिर दीपावली। तो मैं उसी गुजिया के सांचे से आज ये नाश्ता बनाने जा रही हूँ, क्योंकि ये सांचा ना रखा रहता है, अधिकतर हम फेस्टिवल के समय ही निकालते हैं। तो इसको आप ना वैसे भी निकाल सकते हैं डेली यूज के लिए, क्योंकि बहुत जल्दी नाश्ता बन भी जाता है। जैसे आलू का कोई भी नाश्ता बनाना चाह रहे हैं हम तो फटाफट डाल के इसमें बना सकते हैं और टाइम भी बचत भी हो जाती है। तो देखिए रख लिया है उस पर, हमने थोड़ा सा पहले तेल लगा लिया था ताकि चिपके नहीं, और फिर हमने रोटी जो पूड़ी बेल के रखी थी वो रख दी है और उसमें मसाला भर दिया है और किनारे किनारे आटे का जो हमने घोल तैयार करके रखा था उसे लगा लिया है ताकि ये खुले मत, और अच्छे से इसे हम दबा लेंगे ताकि अच्छे से ये पैक हो जाए। और बस जैसे हम गुजिया को करते हैं बिल्कुल वैसा ही है फ्रेंड्स, बस गुजिया हम थोड़ा मैदे की बना लेते हैं। तो आज हमने गेहूं के आटे से बनाया है और इसमें हमने आलू भरकर बनाए हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। बोलते समोसा कचौरी भूल जाओगे जब आप इस नाश्ते को बनाओगे, और रियली में ही बहुत ही टेस्टी होता है और गर्मा गर्म खाने में तो मज़ा आ जाता है। तो देखिए दूसरा भी मैं आपको दिखा देती हूँ, ऐसे करेंगे और इसमें हम आलू के जो हमने रखा था उसको डाल देंगे। तो आप इसको भरते समय अपने हिसाब से भर सकते हैं, जितना भी भरना चाहते हैं आप उस हिसाब से। और बस अब किनारे किनारे आटे का जो हमने तैयार करके रखा था घोल उसको लगा लेंगे और फिर इसको हम पैक कर लेंगे। तो है ना बिल्कुल इजी सा और जल्दी से भी बन जाता है, बस फटाफट रोटी बेल के रखी और फटाफट बन जाता है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अगर आपके पास ये मशीन घर में है तो निकालिए और नाश्ते को बनाइए, जल्दी भी बन जाएगा और समय की बचत भी हो जाएगी। तो देखिए ये देखिए रेडी हो चुका है। तो बस इसको रेडी करके ना हम रखेंगे साइड में। दूसरी तरफ आ जाते हैं हम, थोड़ा सा आटा ले लेंगे, थोड़ा सा तिल डाल देंगे और इसमें आप पानी डाल देंगे। तो इसका घोल हमें करना है बिल्कुल पतला। थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल देंगे और पानी डालकर इसका घोल हम पतला तैयार कर लेंगे फ्रेंड्स। तो ये आपके लिए बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन अगर आप नाश्ते को ज़्यादा कुरकुरा बनाना चाहते हैं तो इसमें डालकर बनाइएगा, नाश्ता बहुत कुरकुरा बनता है। तो देखिए इसमें थोड़ा डिप करके और जो एक्स्ट्रा इसका आटा है उसको अच्छे से कर निचोड़ लेंगे ताकि तेल में जाके ये छींटे ना मारे। तो देखिए इस तरह कर कर एक एक करके हम सबको डाल लेंगे और तेल जो है हमारा गर्म होना चाहिए, मीडियम टू हाई, और इसमें डाल देंगे। जब ये एक तरफ अच्छे से सिक जाए और फिर इसको हम पलट लेंगे और फिर दूसरी तरफ अच्छे से सिक जाए तो फिर पलट लेंगे, यानी कि उलट पुलट कर कर हमने इस नाश्ते को रेडी कर लेना है। तो नाश्ता बहुत ज़्यादा कुरकुरा बनता है फ्रेंड्स। सिर्फ गेहूं का आटा हमने इस्तेमाल किया है और इसको आप कम तेल में भी कर सकते हैं फ्रेंड्स, अच्छे से कम तेल में भी इसको हम तल सकते हैं। तो बस ये रेडी हो चुका है, इसका आवाज़ सुनिएगा आप, ये देखिए कितना कुरकुरा बना है। तो एक एक करके हम सभी को रेडी कर लेंगे। इसे आप चटनी के साथ या केचप के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो आपको ज़रा सा भी पसंद आया हो शुरू से लेके अंत तक तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में।